अपने ऊपर हार मान जाने का दिल करता है। कई दफ़ा सच कहूँ, मर जाने का दिल करता है।
हेलो दोस्तों, आप सभी का VKM MATHEMaticsOFFICIAL में स्वागत है। तो आज हम कक्षा 11 का जो गणित आ, का जो किताब है, है ना, उसमें आ, जो पहला चैप्टर है आ, जिसे आप samuchchay के नाम से जानते हैं, तो आ, उसके कॉन्सेप्ट वगैरह के विषय में हम बातें कर चुके हैं और उसकी जो प्रश्नावली है 1.1 हम सॉल्व कर चुके हैं। ठीक है, तो छोटे-छोटे पार्ट में भी है और कंप्लीट भी है, है ना। तो संपूर्ण हल उसका हमने अपलोड कर दिया है। आज हम देखेंगे कि जो प्रश्नावली 1.2 है, ठीक है, जो प्रश्नावली 1.2 है तो इसका हल कैसे करें, मतलब इसके जो प्रश्न है उसे हम कैसे हल करेंगे। ठीक है, देखिए जो प्रश्नावली आपका 1.2 है इसे हल करने से पहले आपको कुछ चीज़ें पता होना चाहिए। जैसे आ, ये सब जो चीज़ें हैं ये हम बता चुके हैं, खैर ठीक है। तो आपको क्या क्या पता होना चाहिए, पहला रिक्त samuchchay, ठीक है, इसके बाद मतलब samuchchay के प्रकार पता होना चाहिए, ठीक है, और इसके बाद एकल samuchchay, परिमित samuchchay, अपरिमित samuchchay, समान samuchchay, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको, समतुल्य samuchchay, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, तभी आप ये प्रश्नावली आप हल कर पाएंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें samuchchay के जो प्रकार हैं वो हमने क्या किया है कि डिस्कस कर चु-, कर चुके हैं और इसका लेक्चर आपको प्लेलिस्ट में जाएंगे, कक्षा 11 का जो गणित है उसमें आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आज हम क्या करेंगे, प्रश्नावली जो 1.2 है इसके हम प्रश्नों को देखेंगे और इसके प्रश्नों को हम हल करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले शुरू करते हैं। जो प्रश्न है आपका वो हम देख लेंगे। ठीक है, तो जो पहला आपका प्रश्न है जो लिखा है, ठीक है, जो प्रश्न संख्या 1, इसमें यह लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन से रिक्त samuchchay के लक्षण हैं। ठीक है, क्या लिखा है कि ये जो samuchchay है, ठीक है, तो, तो निम्नलिखित में से कौन से रिक्त samuchchay के उदाहरण हैं। ठीक है, तो आपको इसमें जो रिक्त samuchchay के उदाहरण है वो आपको क्या करना है, देखना है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आप सबको सारे क्वेश्चन दिख रहे होंगे। ठीक है, तो चलिए, तो हमें क्या बताना है इसमें रिक्त samuchchay कौन है, ठीक है, मतलब उसका उदाहरण कौन है वो हमें देखना है। ठीक है, तो इसमें जो पहला प्रश्न है, पहले का जो पहला है लिखा है दो से भाज्य, दो से भाज्य विषम प्राकृतिक संख्याओं का samuchchay, मतलब ऐसा, आ, ऐसे, आ, मतलब कि ऐसे अवयव का samuchchay जो दो से, मतलब उस संख्या में दो से भाग भी चला जाए और वो विषम भी हो प्राकृतिक संख्या। ठीक है, तो चलिए हम पहले विषम प्राकृतिक संख्या देख लेते हैं और इसमें देख लेते हैं कि क्या कोई ऐसी संख्या है जो दो से क्या भाज्य हो। ठीक है, तो चलिए हम पहले सबसे पहले देख लेते हैं प्रश्न। ठीक है, तो यदि हम बात करें विषम संख्या, किसकी बात करें हम, विषम संख्या की, जो आपका प्रश्न एक है इसमें संख्या एक का क्या है, पहला है, ठीक है। इसके हम बात करें विषम संख्या की, ठीक है। तो विषम संख्या की जैसे आप बात करेंगे ए बराबर, आपको पता है विषम संख्या में कौन कौन आएगा, एक, तीन, पाँच, ठीक है, सात एंड सो ऑन, ठीक है। तो आप क्या देखेंगे कि ये जो संख्याएं हैं एक, तीन, पाँच, सात, इसमें क्या कोई भी संख्या दो से विभाज्य है, मतलब किसी संख्या में हम दो से भाग दे शेषफल जीरो मिलेगा, ठीक है। ऐसी कोई संख्या नहीं है, ठीक है, जिसमें हम दो से भाग दे और शेषफल हमें जीरो मिले, ठीक है। इसका मतलब दो से भाज्य विषम पूर्णांक कोई नहीं है, ठीक है। क्या लिखेंगे, चूंकि, ठीक है, दो से भाज्य एक भी विषम पूर्णांक नहीं है, ठीक है। क्या लिखेंगे, दो से भाज्य, दो से भाज्य एक भी, एक भी विषम पूर्णांक नहीं है, ठीक है, विषम पूर्णांक नहीं है। आप भाग दे दे देकर देख भी सकते हैं, इसमें दो से भाग पूरा पूरा जा रहा ही नहीं, मतलब शेषफल जीरो मिलना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा तो कोई है नहीं जिसमें शेषफल जीरो मिले, ठीक है। इसलिए क्या है, ये दो से भाज्य एक भी विषम पूर्णांक नहीं है। जब एक भी विषम पूर्णांक नहीं है अतः इस samuchchay क्या है, अतः ये क्या है, रिक्त samuchchay. क्या है, रिक्त samuchchay. अतः यह samuchchay, samuchchay रिक्त samuchchay का उदाहरण है। इसका उदाहरण है, अतः यह samuchchay रिक्त samuchchay है, रिक्त samuchchay है, ठीक है, रिक्त samuchchay है। रिक्त samuchchay को किसमें लिखते हैं हम, रिक्त samuchchay, ठीक है, रिक्त samuchchay क्या लिख देंगे हम, फाई, ऐसा हमने दर्शाया, ठीक है। रिक्त samuchchay को हम किससे दर्शाएंगे, फाई से, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमें उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे क्वेश्चन ने क्या बोला है कि पहला, पहला जो क्वेश्चन, पहले हम जो सेकंड है लिखा है सम अभाज्य संख्याओं का samuchchay, ठीक है। ऐसी संख्याएं जो अभाज्य संख्या हो और क्या हो, सम हो, ठीक है। तो सम आपको पता है सम संख्या क्या होती है, ऐसी संख्या जो दो से विभाज्य है होती है उसे हम सम संख्या कहते हैं। और अभाज्य संख्या मतलब ऐसी संख्या जो केवल स्वयं से विभाज्य हो और एक से, और किसी से विभाज्य न हो उसे हम अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमें, हम उम्मीद करते हैं आपको पता है, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं कौन सी आपके सम संख्या है और अभाज्य संख्याओं का samuchchay पूछा है। आपको ये बताना है कि जो सम अभाज्य संख्याओं का samuchchay है ये रिक्त samuchchay है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं क्वेश्चन।
ठीक है, तो ये क्वेश्चन हम देख लेते हैं आपका जो दिया है। ठीक है, तो पहले हम क्या लिखना है, सम अभाज्य संख्या। ठीक है, तो हम पहले सम अभाज्य संख्या लिख लेते हैं। ठीक है, पहले अभाज्य संख्या कौन है, पहला दो, ठीक है, क्योंकि दो एक से विभाज्य है और स्वयं से, और किसी से अभाज्य मतलब विभाज्य नहीं है। इसके बाद कौन है, तीन है, ठीक है, तीन भी एक से विभाज्य है और स्वयं से, और किसी से विभाज्य नहीं है। ठीक है, इसके बाद पाँच, सात एंड सो ऑन। ठीक है, तो इसमें ऐसी कौन सी संख्या है जो सम भी है और, और अभाज्य, तो इसमें केवल दो है। ठीक है, सम अभाज्य, सम अभाज्य, अभाज्य संख्या। ठीक है, तो कौन है सम अभाज्य संख्या, दो। तो यहाँ देखिए एक अवयव मिल गया, यदि एक भी अवयव न होता तब रिक्त samuchchay होता, लेकिन यहाँ एक अवयव मिल गया, इसका मतलब ये एकल samuchchay है, ये रिक्त samuchchay नहीं है। ठीक है, यदि एक samuchchay मिल जाएगा तो वो एकल हो जाएगा। ठीक है, तो ये रिक्त samuchchay नहीं है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे चूंकि एक अवयव ऐसा है, ठीक है, जो सम अभाज्य संख्या है, इसलिए यह रिक्त samuchchay नहीं है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे चूंकि अवयव दो, ठीक है, अवयव दो सम अभाज्य संख्या है, सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य संख्या है, इसलिए, इसलिए यह samuchchay रिक्त samuchchay नहीं है, इसलिए यह samuchchay, samuchchay रिक्त samuchchay नहीं है, रिक्त samuchchay नहीं है, रिक्त samuchchay नहीं है सर। ठीक है, ये, ये samuchchay जो है वो रिक्त samuchchay नहीं है। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन हम उम्मीद करते हैं समझ में आपको आ गया होगा। चलिए अब हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> इसमें जो तीसरा क्वेश्चन है क्या लिखा है कि x सच दैट x एक प्राकृतिक संख्या है जहां x लेस देन पाँच और साथ ही साथ x ग्रेटर देन पाँच। ठीक है, तो आपको पता है कि ऐसी कोई भी प्राकृतिक संख्या नहीं है जो पाँच से छोटा हो और सात से बड़ी हो। ठीक है, तो इसलिए यह एक रिक्त samuchchay है। ठीक है, तो इसमें भाई एक भी अवयव नहीं है, इसका क्या मतलब है कि ये आपका एक रिक्त samuchchay है। ठीक है, तो आप क्या लिखेंगे, जिसे लिखना होगा तो आंसर के रूप में क्या लिखेंगे, चूंकि एक भी ऐसी प्राकृतिक संख्या नहीं है जो पाँच से छोटा और सात से बड़ा हो, इसलिए यह रिक्त samuchchay है। ठीक है, हम उम्मीद करते हैं आप लिख लेंगे। ठीक है, चलिए फोर्थ की बात करें, इसमें बोला है कि x such that, sorry y such that y किन्हीं भी दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु। ठीक है, तो आपको पता है कि दो समांतर रेखाएं आप खींचेंगे तो उसमें एक भी उभयनिष्ठ बिंदु नहीं होता है, मतलब उभयनिष्ठ मतलब एक दूसरे भाई क्रॉस करेंगे, मिलेंगे कहीं तब वो होगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए ये आपका क्या एक रेखा है, ठीक है, और एक रेखा ये है, ठीक है, दोनों समांतर है तो एक दूसरे से मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे, ठीक है, इसलिए इसका उभयनिष्ठ मतलब कॉमन बिंदु कहीं नहीं होगा, इसलिए ये भी क्या है आपका रिक्त samuchchay है, ठीक है, ये भी क्या है आपका एक रिक्त samuchchay, ठीक है, तो ये भी क्या है आपका एक <coughs> रिक्त samuchchay है, इसलिए हम क्या कहेंगे कि ये आपका जो प्रश्न नंबर चार, सॉरी एक का जो चौथा है ये भी आपका रिक्त samuchchay है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो आपका सेकंड क्वेश्चन है उसे पढ़ेंगे, है ना, समझेंगे और हल कर, और तब हल करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो पहले हम सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। लिखा है निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन परिमित है और कौन अपरिमित, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हल करने से पहले आपको परिमित और अपरिमित samuchchay पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसका लेक्चर हमने बताया हुआ है, वीडियो जो samuchchay के प्रकार है उसमें हमने आ, बताया हुआ है कि परिमित samuchchay क्या है और अपरिमित samuchchay क्या है, ठीक है। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे देख लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> इसके बाद चलिए एक बार हम और रिवाइज कर देते हैं। परिमित samuchchay का सीधा सा मतलब है ऐसा samuchchay जिसमें हम अवयव को गिन सकते हैं, ठीक है, मतलब जिसमें अवयव की संख्या का निश्चित हो, ठीक है। आप गिन कर बता सको हाँ इसमें दस है, पाँच है, पंद्रह है, ऐसा फिक्स रहे, ठीक है। और अपरिमित का मतलब है आप गिनते ही रहो, गिनते गिनते बाद टपक जाओ और आपको पता न चले, ठीक है, जिंदगी भर हम गिनते ही बैठे रहें और हमें पता न रहे, ठीक है, तो उसे क्या कहेंगे अपरिमित, हमारी ज़िंदगी गुजर जाए पूरी, ठीक है, तो उसे क्या कहेंगे अपरिमित, ठीक है, सीधी सी बात है। उसमें अवयव पता नहीं कितने होंगे, ठीक है, कोई फिक्स नहीं रहता है। चलिए हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, दूसरे का जो पहला इसमें वर्ष के महीनों का samuchchay, ठीक है। तो यदि हम बात करें वर्ष के महीनों का samuchchay तो आपको पता है वर्ष में बारह महीने होते हैं, ठीक है, और इसमें जो अवयव होते हैं वो क्या होते हैं, फिक्स होते हैं, ठीक है। तो जो बारह महीने होते हैं वो क्या होते हैं, फिक्स होते हैं, ठीक है। वर्ष में जो महीने होते हैं बारह, ठीक है, वो फिक्स हैं, ठीक है। तो आप गिन सकते हो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ठीक है। तो यहाँ यदि हम लिखना होगा तो क्या लिखेंगे, चूँकि वर्ष के महीनों में बारह, मतलब वर्ष का वह एक वर्ष में बारह महीने होते हैं, ठीक है, तो क्या है आपका निश्चित है, इसलिए क्या है परिमित samuchchay, ठीक है। तो यदि लिखना है तो आप कैसे लिख सकते हो, इसका आंसर यदि लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए हम उसे लिखकर बता देते हैं, ठीक है। इसमें लिखेंगे हम दूसरे का जो फर्स्ट है लिखेंगे, चूंकि चूंकि वर्ष के महीनों, वर्ष के महीनों वर्ष के महीनों की संख्या, वर्ष के महीनों की संख्या क्या निश्चित है, वर्ष के महीनों की संख्या क्या है, निश्चित है, ठीक है। जो वर्ष के महीनों की संख्या क्या है, निश्चित है, ठीक है, निश्चित है, ठीक है, अर्थात इसलिए, इसलिए यह क्या है, परिमित samuchchay है, ठीक है, यह क्या है, परिमित samuchchay है, यह क्या परिमित samuchchay है, ठीक है। तो ये सारी चीजें। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आपका, जो दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है। जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें लिखा है कि आ, एक दो तीन डॉट डॉट है ना, मतलब इनफाइनाइट तक, ठीक है, मतलब डॉट डॉट किया गया, मतलब कोई फिक्स है नहीं कि दस पंद्रह कितना है, तो ये क्या है, अपरिमित samuchchay है, ठीक है। इसकी इसमें अवयवों की संख्या निश्चित नहीं है, डॉट डॉट दिया है, इसका मतलब पता नहीं कितने हैं, यहाँ लिख देंगे यदि आपको लिखना है, ठीक है, तो लिखेंगे, चूंकि यहाँ लिखना, इसमें क्या लिखेंगे, चूंकि इस samuchchay में अवयव की संख्या निश्चित नहीं है, है ना, इसलिए क्या परिमित samuchchay है, ठीक, सब लिखेंगे। जो तीसरा है इसमें क्या दिया है कि एक दो तीन डॉट डॉट निन्यानवे सौ, ठीक है, इसमें अवयव की संख्या क्या है, निश्चित है, देखिए एक से लेकर सौ तक है, ठीक है, ये क्या आपका परिमित samuchchay है, ठीक है, इसमें अवयव की संख्या क्या है, निश्चित है, इसे हम क्या कहेंगे, परिमित samuchchay. क्योंकि इसमें जो अवयव है वो कहाँ तक है, केवल सौ तक है, ठीक है, अवयव कहाँ तक है इसमें, केवल सौ तक है, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आपका, इसमें सौ से बड़े धन पूर्णांकों का samuchchay, ठीक है, तो जो सौ से बड़े धन पूर्णांक हैं एक सौ एक, एक सौ दो डॉट डॉट बहुत सारे हैं, ठीक है, तो इसमें भी अवयव की संख्या क्या है आपका, निश्चित नहीं है, ठीक है, अनगिनत है, जिसे हम गिन नहीं पाएंगे, मतलब ढेर सारे हैं तो है, तो ये भी क्या है आपका अपरिमित, क्या है, अपरिमित samuchchay है, अपरिमित samuchchay है, अपरिमित samuchchay, ठीक है, तो ये भी क्या है आपका अपरिमित samuchchay है। इसमें जो अवयव हैं ढेर सारे हैं, आप गिन अब कब तक गिनते फिरेंगे, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। इसके बाद पांचवा जो है निन्यानवे से छोटे अभाज्य पूर्णांकों का samuchchay है, तो निन्यानवे से छोटे जितने भी अभाज्य पूर्णांक हैं उसे आप गिन सकते हो, ठीक है, तो निन्यानवे से छोटे जितने भी अभाज्य पूर्णांक है उसे हम क्या कर सकते हैं, गिन सकते हैं। तो ये क्या है आपका परिमित samuchchay है, ठीक है। तो यहाँ लिखना है तो क्या लिखेंगे, क्योंकि निन्यानवे से छोटे अभाज्य पूर्णांकों का जो samuchchay है वो क्या निश्चित है, इसलिए क्या है अपरिमित samuchchay है, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं आपका दूसरा क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा।
तरफ बढ़ते हैं और तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि वो क्या है। <clears throat> इसमें पूछा है निम्नलिखित समुच्चयों में से प्रत्येक के लिए बताइए कौन परिमित है और कौन अपरिमित है, ठीक है। तो इसमें भी वही बताना है कि कौन परिमित है कौन अपरिमित है, ठीक है। यदि हम बात करें तीसरे का फर्स्ट की, एक्स अक्ष के समांतर रेखाओं का समुच्चय, ठीक है। तो तीसरे की यदि हम बात करें पहले की, तो इसमें बोला है कि एक्स अक्ष के समांतर, अब बताइए कि कितनी परिमित मतलब परिमित समुच्चय है कि अपरिमित। चलिए हम पहले आपको ये आपका क्या है आप समझ पा रहे हैं, एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ठीक है, ये एक्स ओ एक्स डैश आपने कक्षा दस में पढ़ा होगा निर्देशांक ज्यामिति, ठीक है। इसे पूछा है एक्स अक्ष, ठीक है, तो ए एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष समांतर आप चाहे जितनी रेखा खींचो, ठीक है, कोई फिक्स है नहीं, खींचते रहो जिंदगी भर, ठीक है। तो क्या है आपका परिमित है कि अपरिमित बताइए, जिंदगी भर आप खींचते रहेंगे, है ना, आप चाहे जितना खींच सकते हो, मतलब अनंत रेखा खींच सकते हो, ठीक है, ढेर सारा असंख्य। ठीक है, आपका अपरिमित समुच्चय है, ठीक है, क्या है अपरिमित समुच्चय, अपरिमित समुच्चय, ठीक है, तो ये क्या है आपका अपरिमित समुच्चय, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आपको। इसे पूछा अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों का समुच्चय। तो आपको पता है अंग्रेजी वर्णमाला में जो अक्षर है A B C D F G H Z तक ही है, मतलब ए से लेकर जेड तक ही है, तो वो क्या निश्चित है, आपको पता है निश्चित है, मतलब ये मतलब छब्बीस ही है, तो वो वो क्या है, तो ये जो समुच्चय है ये आपका परिमित समुच्चय है, ठीक है। तो जैसे आप गिनना चाहेंगे, ठीक है, जो आपके आ, मतलब अंग्रेजी वर्णमाला में जो क्या है कि अवयव है ए बी है ना, A B C dot dot कहाँ तक है, जेड तक है, मतलब छब्बीस है, आपको पता है। तो ये क्या है आपका परिमित समुच्चय है, क्या है परिमित समुच्चय, तो यहाँ लिख देंगे परिमित समुच्चय। ये कैसा समुच्चय है, तो यहाँ लिखना है तो आप लिख सकते हो, चूंकि इसमें अवयव संख्या निश्चित है इसलिए आपका परिमित समुच्चय है, ठीक है। <clears throat> ये सारी चीजें। चलिए नेक्स्ट क्या है तीसरा आपका, उन संख्याओं का समुच्चय जो पांच के गुणज है, ठीक है। तो यदि आप पांच के गुणज की बात करें, किसकी बात करें, पांच के गुणज की, आपको पता है पांच के गुणज कौन कौन से हैं, ठीक है। तो पांच के गुणज तीसरा का तीसरा, ठीक है, तो पांच के गुणज कौन कौन है बताइए, पाँच दस पंद्रह बीस, अब बोला नहीं है कहाँ तक, मतलब डॉट डॉट इनफाइनाइट, ठीक है। ये क्या है आपका अपरिमित समुच्चय, क्या है आपका अपरिमित समुच्चय, अपरिमित समुच्चय है, ठीक है। ये सारी चीजें।
चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं चौथा, पृथ्वी पर रहने वाले जानवरों का samuchchay, ठीक है। यदि हम बात करें पृथ्वी पर रहने वाले जानवरों का samuchchay, तो आपको पता है कि सभी वैज्ञानिक क्या कर रहे हैं, इसका क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, मतलब वर्गीकरण कर रहे हैं जानवरों की, ठीक है। ये आपका मैमेलिया ग्रुप का है, ये थैलोफाइटा, मतलब ढेर सारे ग्रुप है। थैलोफाइटा तो शायद वनस्पतियों का ग्रुप है, ठीक है, तो वो होगा कशेरुकी, अकशेरुकी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर रहे हैं आप, आ, मतलब कि गिन पा रहे हैं। तो ये क्या है आपका परिमित samuchchay है, ठीक है। तो पृथ्वी पर रहने वाले जानवरों की बात करें, ठीक है, तो आपको पता है कि आप गिन मतलब कि गिन रहे हैं सब जो वैज्ञानिक वगैरह हैं, तो ये क्या है आपका परिमित samuchchay है, ठीक है। चलिए अब हम क्या देखें पांचवा, ठीक है, तो, तो जो पांचवा है वो ये है कि मूल बिंदु जीरो से होकर जाने वाले वृत्तों का samuchchay है, ठीक है। तो जैसा आपने देखा अभी यक्स अक्ष वाई अक्ष, ठीक है, ये आपका यक्स अक्ष है, ये मूल बिंदु है, ये यक्स अक्ष Y dash, Y O Y dash, X O X dash. आपको पता है मूल बिंदु है, यहाँ से आप चाहे जितनी वृत्त खींचिए, ठीक है, यहाँ से खींचिए, यहाँ से खींचिए, ठीक है, तो आप क्या असंख्य असंख्य वृत्त खींची जा सकती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें असंख्य वृत्त आप मूल बिंदु से असंख्य वृत्त खींच सकते हो। तो ये क्या है आपका अपरिमित samuchchay है। क्या है अपरिमित samuchchay, अपरिमित samuchchay है, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। चलिए अब हम क्या देखेंगे चौथे क्वेश्चन, ठीक है।
शानी लिख दूं के तेरे पे कहानी।
चलिए अब हम क्या देखेंगे चौथे क्वेश्चन, ठीक है। चौथा क्वेश्चन क्या बोला है कि निम्नलिखित में बताइए कि ए बराबर बी है अथवा नहीं, ठीक है। तो इसमें देखना है कौन samuchchay बराबर है, ठीक है। मतलब ये, ये जो दो samuchchay दिए हैं, ए के सभी अवयव बी में होने चाहिए और बी के सभी अवयव ए में, ठीक है। तो यदि हम बात करें चौथे की, तो चौथे में देखिए ए के जो अवयव ए, देखिए ए इसमें है, बी की बात करें तो इसमें देखो बी भी है, सी की बात करें तो देखो सी भी है, डी की बात करें तो डी भी। तो पहला क्या है आपका समान samuchchay है, क्यों? क्योंकि ए के सभी अवयव बी में है और बी के सभी अवयव ए में है, इसलिए पहला क्या है आपका, चौथे का जो पहला है वो क्या है, समान samuchchay है। कैसा samuchchay है? समान samuchchay, ठीक है, समान samuchchay. चलिए दूसरा देख लेते हैं, चौथे का दूसरा, चार आठ बारह सोलह, ठीक है। इसमें अवयव को देख लेते हैं तो यहाँ चार है तो चार है, आठ है तो आठ है, बारह है तो भले इसमें बारह नहीं है, सोलह है तो सोलह, ठीक है, और इसमें अट्ठारह, इसमें अट्ठारह नहीं है, इसमें दूसरा क्या है, समान samuchchay नहीं है, ठीक है। इसमें क्या बोला है कि समान samuchchay केवल पूछा है, इसमें ये क्या है, मतलब ए बराबर बी, ठीक है। तो आप पहले में बात करें, ठीक है, तो यहाँ आप लिख सकते हो ए बराबर बी है। दूसरे में क्या है, A does not equal to B, मतलब ए बी के बराबर नहीं, मतलब समान samuchchay नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं चौथे तीसरा दो चार छः आठ दस, ठीक है, इसमें जो अवयव है तो देखिए ये क्या है, सब सम धन पूर्णांक है और एक्स क्या है, एक्स का मान दस से छोटा या दस के बराबर। आपको पता है ये सभी क्या है, ये सभी सम पूर्णांक है और सभी और क्या है, दस से छोटा या दस के बराबर है। तो ये आपका क्या है, तीसरा, ठीक है, तीसरा यदि हम बात करें तो तीसरे में क्या है, सेम है, ठीक है, मतलब समान समुच्चय, ए बराबर क्या है, बी, ए बराबर बी, ठीक है, ये सारी चीज़ें। चौथा, चौथे का यदि हम बात करें चौथा, तो एक्स दैट एक्स संख्या दस का एक गुणज है, ठीक है, और बी क्या है, दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस। आपको पता है पंद्रह पच्चीस दस का गुणज नहीं है, ठीक है, इसमें A does not equal to B, मतलब ए बी के बराबर नहीं है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, आपका पांचवा जो क्वेश्चन है उसे देख लेंगे, ठीक है, अब
तेरा मेरा जहाँ ले चलूं।
है ना, इसमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा है। <clears throat> पांचवे में क्या बोला है कि क्या निम्नलिखित समुच्चय युग समान है, कारण सहित बताइए, ठीक है। तो जो पांचवे का जो पहला है, ठीक है, पांचवे का जो पहला है, पहले तो पांचवे का जो पहला क्वेश्चन है, पहले हम क्वेश्चन लिख लेते हैं, ठीक है। पांचवे का फर्स्ट, ए बराबर दो तीन, दो कामा तीन, ठीक है, तो ऐसा हमने लिख लिया। इसके बाद जो समुच्चय बी है, बी को भी हम लिख लेते हैं, एक्स सच दैट एक्स, समीकरण एक्स स्क्वायर है ना, पहले समीकरण लिखते हैं, समीकरण, ठीक है, तो आप सबको दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा सा हम काफ़ी इधर कर लेते हैं, ठीक है। समीकरण जो है आपका एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस पाँच एक्स प्लस छः बराबर जीरो का एक हल है, ठीक है, का एक हल है, ठीक है। तो यही क्वेश्चन आपको दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो द्विघात समीकरण है इसे मतलब इसे, ठीक है, जो समीकरण ए का ए आपको दिया है दो कामा तीन, तो उसके अवयव दिए गए हैं, बी वाले का नहीं दिया गया है। तो सबसे पहले हम ये जो द्विघात समीकरण है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः जीरो को हम क्या करें, हल करेंगे। हल करके हम एक्स का मान निकालेंगे, ठीक है। तो आपको पता है तीन मेथड है द्विघात समीकरण को हल करने के, तो यहाँ हम मध्य पद को तोड़कर हल करेंगे, ठीक है। तो आपको ऐसी संख्या खोजना है, गुणा करो छः मिले और जोड़ दे तो पाँच, ठीक है। तो बताइए ऐसी कौन सी संख्या है, गुणा करे छः मिले और जोड़ दे तो हमें क्या मिले, पाँच मिले। तो वो संख्या है दो गुणे तीन बराबर क्या मिला, छः मिला। दो में हमने तीन जोड़ा तो क्या मिला, पाँच। तो जहाँ पाँच है वहाँ हम हमें क्या लिखना है, दो प्लस तीन, ठीक है। क्या लिखा हमने, एक्स एक्स स्क्वायर प्लस दो प्लस तीन एक्स प्लस छः, ठीक बराबर जीरो। अब इसे क्या करेंगे, वाई वाई से एक्स का अंदर गुणा करके सिंप्लीफाई करेंगे। तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का दो में गुणा करेंगे दो एक्स प्लस एक्स का तीन में तीन एक्स प्लस छः बराबर जीरो।
इसमें क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है पहले वाले में, ठीक है, दो दो जोड़ा बनाया एक्स, तो एक्स प्लस दो ही मिला। यहाँ क्या कॉमन है, तीन है, तो तीन कॉमन लिया तो एक्स प्लस तीन दूना छः दो मिला बराबर जीरो। देखिए एक्स प्लस दो, ठीक है, एक्स प्लस दो पहले में भी मिल रहा है, दूसरे में भी, तो एक्स प्लस दो हमने कॉमन ले लिया तो पहला क्या मिला एक्स, दूसरे में क्या मिला तीन, ठीक है, तो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। अब हम क्या करेंगे, एक्स प्लस प्लस दो को जीरो बराबर करेंगे तो प्लस दो है उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, एक्स बराबर माइनस दो, ठीक है। इसके बाद दूसरे वाले पद को हम क्या करेंगे, जीरो को बराबर करेंगे, एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, ठीक है, तो प्लस है उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, एक्स बराबर माइनस तीन, ठीक है, तो ये आपका एक्स का मान मिला। तो बी जो samuchchay है वहाँ क्या मिला, माइनस दो कामा माइनस तीन, ठीक है, तो ये अवयव मिले। अब देखिए ये samuchchay ए के जो अवयव है दो तीन है, samuchchay बी के जो अवयव है माइनस दो कामा तीन, तो दोनों सेम नहीं दिख रहे हैं, वो प्लस है माइनस है, तो A does not equal to B, मतलब ये समान samuchchay नहीं है, ठीक है। तो जो पांचवे का जो आपका क्वेश्चन है, पांचवे का पहला, ये समान samuchchay नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो दूसरा क्वेश्चन है ए बराबर पांचवे दूसरा ए, ए बराबर एक्स एक्स शब्द फॉलो का एक अक्षर है, बी वाई सदर वाई शब्द उल्फ का एक अक्षर है। तो पहले हम जो पांचवे का जो दूसरा है, है ना, उसे हम samuchchay के रूप में लिख लेंगे ए और बी को दोनों को, ठीक है। तो अब पहले क्या करेंगे, samuchchay के रूप में लिखेंगे और इसके बाद तब मैच करेंगे, हम देखेंगे कि जो samuchchay हैं, ठीक है, तो ये आपके सेम है कि नहीं। तो ए बराबर हम क्या करेंगे, ए बराबर शब्द जो आपके ए बराबर एफ, पहले क्या लिखेंगे, देखिए एफ है तो एफ, ठीक है, एफ, इसके बाद क्या लिखेंगे ओ, डबल एल है तो एक ही बार एल लिखेंगे, ठीक है, इसके बाद ओ तो लिख ही चुके हैं, डब्लू लिख देंगे, ठीक है। आपको पता है कि कोई भी अवयव दो एक बार ज़्यादा नहीं लिख सकते हैं। अब वुल्फ का लिखते हैं डब्लू ओ एल एफ, ठीक है, तो ये लिखा तो देखिए सेम है, डब्लू डब्लू है, ओ ओ है, एल एल है, एफ एफ दोनों सेम है, ठीक है। तो इसलिए क्या आपका समान samuchchay है, जो अवयव samuchchay ए में है वही अवयव samuchchay बी में है, तो ए बराबर बी, अतः दोनों samuchchay क्या है, समान samuchchay है, ठीक है। तो यहाँ ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम क्या करें, छठे क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम क्या करें, छठे क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले छठा क्वेश्चन को हम आ, क्या करेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और तब हल करेंगे। लिखा है ए बराबर दो चार, इसमें भी लिखा है समान समुच्चयों का चयन कीजिए। आप samuchchay ए देखें दो चार आठ बारह, तो कोई अवयव है नहीं। ए के यदि हम सी की बात करें, ठीक है, तो samuchchay ए के दो इसमें सी में नहीं है, है ना, इसका चौदह इसमें ए में नहीं है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ए आपका किसी भी samuchchay के बराबर है नहीं।
है ना। इसके बाद हम बी की बात करें तो बी के जो अवयव है एक दो तीन चार, ये देखिए samuchchay डी के जो अवयव तीन एक चार दो, मतलब सभी से सभी अवयव हैं, samuchchay बी के सभी अवयव samuchchay डी में है, ठीक है। samuchchay बी के सभी अवयव samuchchay डी में है, तो मतलब samuchchay बी क्या है बराबर samuchchay डी, दोनों क्या है समान samuchchay है, ठीक है। इस तरीके से तो जो समान है आपको केवल वही लिखना है, ऐसा क्वेश्चन में बोला हुआ है। इसके बाद ई की बात करें तो ई के जो अवयव है माइनस एक का एक, ठीक है, जी के जो अवयव है एक का माइनस एक, देखिए अवयव सेम है, इसलिए भी क्या है आपका समान samuchchay है, ठीक है। इसमें कौन से दो अवयव सेम है, मतलब कौन से दो samuchchay सेम है, बी बराबर डी और ई बराबर जी, ठीक है। तो यहाँ तक हम उम्मीद करते हैं यहाँ तक क्वेश्चन आपको समझ में जो हल है वो समझ में आया होगा, ठीक है। ये समझ में आया तो प्लीज़ आप सब क्या करिए, मतलब इस वीडियो को लाइक करिए और अपने
तो हम उम्मीद करते हैं एक आपको एक्सरसाइज समझ में आ गया होगा। ये समझ में आया आप सबको तो प्लीज़ क्या करिए लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।
तो अपने दोस्तों में शेयर करिए और क्या करिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है।
Okay, thank you, thank you so much for watching us.
तो हम उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप सब समझ में आया है।
Thank you.
यहाँ तक देखने के लिए आप सबका ढेर सारा thank you, thank you so much for watching.